Charles Oliveira UFC 280 में Islam Makhachev से हारने के बाद जैसे गुफा के अंदर ही चले गए थे, हमें उनकी कोई खबर नहीं थी और हम वेट कर रहे थे कब वो दोबारा से मोटिवेट होकर अपने रीमैच के बारे में बात करें। अगर रीमैच नहीं लिया उन्होंने तो कम से कम अपने पोटेंशियल अगले फाइटर के बारे में बात करें कि मेरी फाइट किससे होनी चाहिए। लेकिन हम सबकी उम्मीदों से भी कहीं ज्यादा एक्टिव होकर Charles Oliveira अब छा गए हैं ऑनलाइन, क्योंकि रोज के रोज वो जो फाइट होने वाली है, super fight, light weight champion जो बनने वाले हैं अलेक्जेंडर वोल्कनोव्स्की और Islam Makhachev, उनके बीच की जो सुपर फाइट पर्थ के अंदर UFC 284 में होने वाली है, उसके बारे में रोज के रोज इन डेप्थ एनालिसिस देने लगे हैं Charles Oliveira. अब यहां पर Charles Oliveira ने कल एक लेटेस्ट इंटरव्यू में सुपर लूटस के साथ जो है अपनी नेटिव लैंग्वेज में जो इंटरव्यू दिया, उन्होंने तीन चार बातें बहुत इंपॉर्टेंट की और ufc HOTBOX HINDI की फैमिली को वो बात जाननी बहुत जरूरी है, क्योंकि हमारे लिए ये फाइट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्टिंग है, जो UFC 284 में वोल्कनोव्स्की और Islam Makhachev के बीच होने वाली है। क्योंकि अगर वोल्कनोव्स्की जीत गए तो डायरेक्ट Charles Oliveira के साथ उनको मौका मिलेगा, यह बात ध्यान रखना। अगर इस्लाम जीता तो Charles Oliveira को बनील डारियुश के जो है फाइट को एक्सेप्ट करके उसको हराकर जो है मौका मिलेगा इस्लाम के साथ फाइट करने का। तो Charles Oliveira यहीं से ही शुरुआत से ही गुगली फेंकने लग गए हैं और ट्राई कर रहे हैं कि मेंटल प्रेशर बनाया जाए और बोल्ड कर दिया जाए Islam Makhachev को, क्योंकि उन्होंने एक बात कही जो Islam Makhachev को अच्छी नहीं लगेगी। Islam Makhachev और उनके फैंस बिल्कुल ये सोचे बैठे हैं कि भाई दो राउंड का गेम है, बस दो राउंड के अंदर ही टेक डाउन करके सबका वहम निकाल देगा Islam Makhachev और कचूमर बना देगा, घोड़े की तरह राइड करेगा वोल्कनोव्स्की को। लेकिन Charles Oliveira का मानना यह है कि शुरुआत के राउंड के बाद जैसे ही, यानी कि पांच मिनट जैसे ही खत्म होगी, लेग किक जो होंगी वोल्कनोव्स्की की और जो डिस्टेंस मैनेजमेंट होगा वो Islam Makhachev के पूरे गेम प्लान को शट डाउन कर देगा। यानी कि लेग किक का खतरा बताया है Charles Oliveira ने और यह कहा है कि जो Charles Oliveira की गलती थी वो वोल्कनोव्स्की नहीं करेंगे, यानी कि वो डिस्टेंस मैनेज करेंगे और वहां से जो वो leg kick, inside leg kick और आउटसाइड लेग किक, दोनों किक की बात की उन्होंने कि इनसाइड लेग किक और आउटसाइड लेग किक। अब देखिए मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर एक चीज समझनी जरूरी है और वो चीज ये है कि वोल्कनोव्स्की की हाइट छोटी है और देखिए मान लीजिए जिसकी हाइट बड़ी है जिसकी हाइट छोटी है, उसमें वोल्कनोव्स्की को फायदा यह होगा कि क्लिंचिंग सिचुएशन जैसी हो गई तो, तो Islam Makhachev की ये जो है ना चिन, चिन के नीचे अपना सिर रख के जो है थोड़ा सा जो है बैलेंसिंग या कंट्रोल ले सकता है वोल्कनोव्स्की। Charles Oliveira ने देखो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया है कि वोल्कनोव्स्की की हाइट है छोटी, तो नीचे चिन के नीचे अपना सिर लगा के जो हिप कंट्रोल है Islam Makhachev का, जिससे वो टेक डाउन करते हैं, उस हिप कंट्रोल की पोजीशन को थोड़ा सा मैन्यूवर कर सकते हैं। कौन?
अलेक्जेंडर वोल्कनोव्स्की, क्योंकि अलेक्जेंडर वोल्कनोव्स्की की हाइट छोटी है, सीधा चिन के नीचे सिर लेके जाएंगे और जो पूरा का पूरा गेम है Islam Makhachev का कि टेक डाउन करो और ब्लैंकेट इफेक्ट डाल दो, उनको उठने मत दो। तो यहां पर जो हिप से, हिप के कंट्रोल से ही वो टेक डाउन करते हैं। तो यहां पर अगर सिर जो है चिन के नीचे आ जाए तो हिप कंट्रोल सामने वाले का बिगड़ सकता है। तो ऐसे में डिस्टेंस मैनेजमेंट, ग्रैपलिंग के अंदर छोटी मोटी ये टेक्निक और डिस्टेंस मैनेजमेंट करते हुए जो लेग किक गेम होगा वोल्कनोव्स्की का, उसका जवाब मखाचेव के पास नहीं होगा। यह कहना है Charles Oliveira का। अब यहां पर Charles Oliveira रोज कुछ न कुछ इनसाइड इंफॉर्मेशन या अपने एक्सपीरियंस से अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करते हैं, जो इस फाइट को देखने वाले फैंस हैं हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जो भी फाइटर आप देखें टॉप क्लास का होता है उसको कुछ ना कुछ तो आइडिया फाइट गेम का होता है, तो उनसे बहुत कुछ चीजें हमें सीखने को मिलती है। लेकिन मैं यहां पर Charles Oliveira से एक बात पर एग्री नहीं करता। देखिए, ये सारी बातें हबीब के कैंप को पता होंगी और हबीब का कैंप इन सारी छोटी से छोटी और मोटी से मोटी बातों को ध्यान में रखकर ये गेम प्लान देगा Islam Makhachev को। और जैसा कि आपको पता है कि हावियर मेंडिस का कहना साफ था कि कभी-कभी हबीब जो है रिंग में उतरने के बाद जो है ऑक्टागन में उतरने के बाद गेम प्लान को ना भी मानते थे, लेकिन जो Islam Makhachev वो 100% गेम प्लान के साथ स्टिक करते हैं। तो यहां पर Charles Oliveira का जो कहना है कि लेग किक से खतरा होगा और क्लिंचिंग के अंदर ये जो टेक्निक उन्होंने बताई उससे खतरा होगा, तो मुझे ये लग रहा है कि इस चीज को पहले ही जो है नोटिस कर लिया होगा हबीब की टीम ने और Islam Makhachev ने, और पूरी तरीके से कैंप के अंदर तैयार करके ही पर्थ के अंदर वो जो है उतरेंगे। क्योंकि पर्थ के अंदर जहां पर Islam Makhachev की जो है बेल्ट जो होगी वो लाइन पर होगी, साथ ही साथ उनके पास मौका भी होगा कि pound for pound number 1 वो जो है चैंपियन बन जाए। अब ये पाउंड फॉर पाउंड क्या होता है इसकी वीडियो मैं बना चुका हूं, तो आप सर्च करके देख लीजिएगा। लेकिन यहां पर आप लोगों को Charles Oliveira का यह पॉइंट ऑफ व्यू कैसा लगा कि लेग किक और जो मैंने टेक्निक बताई वो दुखी कर सकती है Islam Makhachev को, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। और क्या यह भी बात जो मेरी मैंने आपको कही कि हबीब और उसकी टीम और Islam Makhachev, हावियर मेंडिस, ये सब पहले से ही इन सब बातों का ध्यान रखकर ही एक ऐसा गेम प्लान बनाएंगे जिससे ये सारी चीजें जो हैं अलग रहें, यानी कि सेफ साइड पर रहकर जैसा एक ट्रेडिशनल गेम प्लान होता है फादर्स गेम, वो बनेगा और यहां पर Islam Makhachev इजीली वोल्कनोव्स्की को हरा देंगे।
आप लोगों की क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। लेकिन ओवरऑल एक चीज तो मुझे अच्छी लगी कि Charles Oliveira नींद से जाग चुके हैं, अब हमें उनकी फाइट UFC के अंदर होती हुई भी दिखाई देगी। अब वेट करते हैं हम किन के साथ उनकी फाइट फिक्स होगी। मैंने वीडियो भी बनाई थी कल आपके लिए कि Charles Oliveira के लिए UFC का प्लान क्या है, तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो वो वीडियो भी जाकर आप देख लीजिए, ठीक है। तो इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के मोबाइल पर भेजने का जिम्मा आपका है। तो इस वीडियो को सबसे पहले तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके बताइए कि जो बातें मैंने कही आप उससे इत्तिफाक रखते हैं या नहीं, और जो Charles Oliveira की सोच है उससे इत्तिफाक रखते हैं या नहीं, और विनर कौन होने वाला है UFC 284 में। और आपको अच्छा लगा या नहीं लगा कि Charles Oliveira के अंदर दोबारा से करंट आ गया है, दोबारा से वो एक्टिव हो गए हैं, जरूर बताइएगा।